नमस्कार, मैं हूँ भावना सती और Junoon में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे driver के काम के बारे में। एक driver की विभिन्न transportation से जुड़ी जिम्मेदारियां होती हैं जो ज़्यादातर hotels, restaurants, delivery service या फिर कैब सर्विस जैसी इंडस्ट्री से जुड़ी होती हैं। एक driver के मुख्य काम में ग्राहक को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना, गाड़ी को मेंटेनेंस जांच के लिए ले जाना और साथ-साथ ग्राहकों से पेशेवर तरीके से बात करना शामिल होती है। एक driver के पास ये सभी चीज़ें मौजूद होना ज़रूरी है। पहला, वैध ड्राइविंग लाइसेंस। दूसरा, संचालन एरिया की सड़कों की जानकारी। तीसरा, GPS चलाने की जानकारी। और चौथा, पेशेवर तरीके से बात करने का कौशल। Driver के लिए जो जॉब टाइटल मौजूद है उनमें से कुछ इस प्रकार हैं। पहला, लोकल driver, फिर आता है कैब driver, तीसरा है ऑर्गेनाइजेशनल driver, फिर आता है प्राइवेट driver, उसके बाद आता है ओनर ऑपरेटर और फिर लास्ट है हेफ्टी व्हीकल driver. अब driver की जिम्मेदारियों पर नजर डालते हैं। एक driver की जिम्मेदारी है कि वो ग्राहक या फिर package को एक से दूसरी जगह सुरक्षित तौर पर पहुंचाए। वाहन में हमेशा gas मौजूद हो और इसके अलावा उसे हमेशा इस्तेमाल के लिए तैयार रखना भी driver की जिम्मेदारी है। यातायात नियमों की अच्छी समझ होना driver के लिए ज़रूरी है। कामकाजी घंटों में काम के लिए तैयार रहना driver के लिए बहुत ज़रूरी है और इसके साथ-साथ शारीरिक तौर पर खुद को काम का बोझ सहने के लिए सक्षम बनाना भी driver के लिए महत्वपूर्ण है। ग्राहकों से बात करना, पेशेवर तरीके से बातचीत करना एक driver की जिम्मेदारी है। इसके अलावा ज़रूरत पड़ने पर गाड़ी के रिपेयर की व्यवस्था करना भी driver की जिम्मेदारियों में शामिल है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए मंथली माइलेज रिकॉर्ड करें और उसके साथ-साथ उसे अपडेट भी करते रहें। चलिए अब driver के लिए चेकलिस्ट और बेस्ट प्रैक्टिसेस पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले हमेशा सीट बेल्ट का इस्तेमाल करें। सीट बेल्ट आपकी और दूसरों की सुरक्षा के लिए है, इसलिए हमेशा सीट बेल्ट पहने रखें। इसके साथ ही सीट बेल्ट दुर्घटना के वक्त आपको चोट लगने से बचाती है। शराब पीकर गाड़ी ना चलाएं। गाड़ी चलाते वक्त ये ज़रूरी है कि आपका ध्यान सड़क पर रहे और किसी भी तरीके का नशा आपके ध्यान को भंग कर सकता है, उसे खराब कर सकता है, इसलिए किसी भी तरीके के नशे में गाड़ी कभी भी ना चलाएं। गाड़ी को साफ रखें। शायद आप ये बात ना जानते हो, लेकिन ग्राहक इस बात पर ध्यान देता है कि उसकी गाड़ी की सीट, प्लेट या दूसरी चीज़ें साफ हैं या उन पर धूल चढ़ी हुई है। पेशेवर दिखने की कोशिश करें, अपनी यूनिफॉर्म को मेंटेन करें, क्योंकि आप शायद ध्यान दे ना दें, लेकिन आपकी जो इफिशियंसी है वो आपके प्रोफेशनल बिहेवियर पर जज की जाती है। स्पीड लिमिट का पालन करें। स्पीड किल्स, ये लिखा आपने अक्सर सड़कों पर देखा होगा और इसकी एक वजह भी है, इसलिए बिना बात के बहुत ज़्यादा स्पीड ना बढ़ाएं क्योंकि इससे खतरनाक हादसे हो सकते हैं। टूल बॉक्स मेंटेन करें। आपको नहीं पता कि किस स्थिति में आपको किस तरीके के टूल की ज़रूरत पड़ जाए, इसीलिए जो भी आवश्यक उपकरण है उनको हमेशा अपने टूल बॉक्स में ज़रूर रखें। सड़क पर खुद को शांत बनाए रखें। आपकी गाड़ी उसी तरह काम करेगी जिस तरह आप करवाना चाहते हैं। आपने अक्सर सड़क पर रोड रेज या फिर झड़पों के किस्से सुने होंगे, इसलिए उनमें शामिल होने और उनसे बचने की पूरी कोशिश करें और सड़क पर खुद को शांत बनाए रखें।
चलिए अब driver के लिए ज़रूरी टूल्स और टेक्नोलॉजी पर नज़र डालते हैं। इसमें सबसे पहला नंबर आता है जीपीएस का। टेक्नोलॉजी की मदद से रास्ता तलाशने में जीपीएस ने एक अहम भूमिका निभाई है। आप जीपीएस को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी डेस्टिनेशन इसमें डाल सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है फ़ोन माउंट। अगर आप गाड़ी में जीपीएस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फ़ोन माउंट की जानकारी होना ज़रूरी है। फ़ोन माउंट की मदद से आप सुरक्षित और आसान तरीके से जीपीएस का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाड़ी में वॉमिट बैग्स हमेशा रखें। हो सकता है कि आपकी गाड़ी में कभी ऐसे ग्राहक आएँ जो बीमार हो या फिर नशे से ग्रस्त हों। ऐसे में अपनी गाड़ी में गंदगी फैलने से रोकने के लिए हमेशा गाड़ी में वॉमिट बैग्स तैयार रखें। सोप वाटर बॉटल और लेटेक्स ग्लव्स का इस्तेमाल करें। अगर आपकी गाड़ी में ऐसे ग्राहक हैं जो गाड़ी में गंदगी मचा रहे हैं या फिर किसी तरीके से आपकी गाड़ी में गंदगी फैलती है तो उसको तुरंत साफ करने के लिए हमेशा एक साबुन के पानी की बॉटल और लेटेक्स ग्लव्स आपकी गाड़ी में मौजूद रहने चाहिए। ग्राहक के लिए चार्जर रखें। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप ग्राहक की कद्र करते हैं और उनका ख्याल करते हैं, इसलिए गाड़ी में हमेशा मल्टीपल पोर्ट वाला यूएसबी चार्जर या कार चार्जर हमेशा रखें। पर्सनल फ़ोन का चार्जर। एक driver के तौर पर हो सकता है आपको एक लंबा समय सड़क पर बिताना पड़े, इसलिए आपको हमेशा अपने पर्सनल फ़ोन का चार्जर अपने साथ रखना चाहिए ताकि आप किसी भी वक्त फ़ोन का इस्तेमाल कर सकें। अब आपको बताते हैं कि एक driver को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले उन बातों पर ध्यान देंगे जो आपको करनी चाहिए। तो पहला आता है स्पीड लिमिट का पालन करें। दुर्घटना और जुर्माने से बचने के लिए हमेशा स्पीड लिमिट का पालन करें। दूसरा है गाड़ी की सेहत का ध्यान रखें। गाड़ी को मासिक आधार पर किस किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है उसका खास ध्यान रखें। गाड़ी में फर्स्ट एड बॉक्स रखें। अगर आपके हाथ में चोट लगती है तो घाव को तुरंत साफ करें, उस पर एंटीसेप्टिक क्रीम लगाएं और बैंडेड बांधें। इसके अलावा अगर आंख में चोट लगती है तो आंख को धोएं और उसे हमेशा खुला रखें। एक्स्ट्रा टायर रखें। गाड़ी में हमेशा आपके पास एक एक्स्ट्रा टायर मौजूद रहना चाहिए। इसके साथ साथ गाड़ी में जैक भी हमेशा रखना चाहिए। अब वो बातें जो एक driver को नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले जोखिम भरा ओवरटेक ना करें। ओवरटेक करने से पहले सामने वाली गाड़ी को आगे जाने दें और ओवरटेक कर रही गाड़ी से आगे निकलने की होड़ कभी ना करें। इसके बाद नियमों का उल्लंघन बिल्कुल ना करें। गाड़ी चलाते वक्त किसी भी तरीके के नियमों का उल्लंघन ना करें, क्योंकि इससे हादसा होने का खतरा रहता है। गाड़ी चलाते वक्त सैंडल्स या फिर स्लिपर ना पहनें। ये सलाह दी जाती है कि आप गाड़ी चलाते वक्त सैंडल्स ना पहनकर जूते पहनें, क्योंकि गाड़ी चलाते वक्त स्लिपर्स जो है वो फट सकते हैं या फिर घिस सकते हैं। गाड़ी चलाते वक्त दूसरे कामों में व्यस्त ना हो। जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं तो फ़ोन पर बात करने, गेम खेलने या फिर कपड़े बदलने जैसे दूसरे काम ना करें, क्योंकि इससे खतरनाक हादसा होने का डर रहता है।